Hello all and welcome back again in modern history series. Modern history की सीरीज़ में लास्ट क्लास से हम लोगों ने कमिटीज़ के ऊपर में डिस्कशन करना शुरू किया था, जहां पर सबसे पहले हम लोगों ने देखा था एजुकेशनल डेवलपमेंट के बारे में। फ़िलहाल हम लोग इस क्लास में बात करने वाले हैं कमिटीज़ ऑन फेमाइन को लेकर के कि आखिर में जो सूखा पड़ता था, जो फेमाइन आती थी, उसमें कौन-कौन से किस-किस तरीके के फेमाइंस आए हैं और किस तरीके से ब्रिटिश गवर्नमेंट ने, या फिर सिंपली कहिए तो ब्रिटिश इंडिया ने कैसे इन फेमाइंस को टैकल किया और क्या कुछ कंडीशंस यहाँ पर इनके द्वारा ली गई है। फिलहाल इस क्लास में हम लोग बातें करेंगे फेमाइन के बारे में और आगे आने वाले सक्सेसिव क्लासेस में judiciary, police administration, civil services, local administration, इन सब के बारे में भी आगे बात करेंगे। अगर ओवरऑल देखें फेमाइन क्या होता है, तो फेमाइन देखिए अगर कभी भी हमें डिफाइन करना हो तो दो तरीके से हम डिफाइन कर सकते हैं। एक होता है जहाँ पर ज्योग्राफिकल रीजंस की वजह से फेमाइन आती है, जिसके बारे में हम लोग कुछ नहीं कर सकते हैं सिवाय प्रिपरेशन के। अगर हम लोग प्रिपेयर्ड हैं पहले से कि this kind of geographical phenomenon is going to occur and then accordingly we manage the things, just like El Nino, La Nina and all these things. जो मानसूनल फ्लक्चुएशंस होती हैं उनमें हम पहले से ही प्रिपेयर्डनेस कर लेते हैं। लेकिन फ़िलहाल ये सब चीज़ें मॉडर्न टेक्निक्स आई हैं। उस समय जब हम कॉलोनियल पीरियड में थे तो वहाँ पर ऐसा कोई टेक्निक्स नहीं थी और इस समय फेमाइन आना, सूखा आना बहुत ही नॉर्मल सी बात थी and it was very natural thing जिसमें कोई भी कुछ भी नहीं कर सकता था। लेकिन जो दूसरी कंडीशन होती है फेमाइन के लिए वो होती है एंथ्रोपोलॉजिकल। और ये एंथ्रोपोलॉजिकल का मतलब ये हो गया कि यहाँ पर कई टेक्निक्स जैसे कि चॉइस ऑफ क्रॉप को लेकर के, जैसे इंडिगो कल्टीवेशन अगर आप कर रहे हैं तो हंड्रेड परसेंट श्योर है कि the soil is going to be infertile, आगे जाके प्रॉब्लम आनी ही आनी है। और हमारे यहाँ पर जो इंडियन एग्रीकल्चर है वो शुरुआत से ही कैसी रही है, सबसिस्टेंस रही है। तो खाने पीने की भी जो चीज़ें हैं वो अल्टीमेटली डिराइव यहीं से की जाने वाली हैं। इस कारण से अगर फार्मर को कोई भी प्रॉब्लम होती है तो अल्टीमेटली उसके सर्वाइवल पर क्वेश्चन आ जाएगा, क्योंकि उसका जो सर्वाइवल है वो अल्टीमेटली उसके एक्टिविटी पर ही बेस्ड है। तो यहाँ पर अगर चॉइस ऑफ क्रॉप हो गई या सॉइल कंडीशन हो गई या इरिगेशन टेक्निक्स हो गई, इन सब के कारण से भी और जो मनी लेंडर के कारण से जो लोन्स वगैरह लिए गए हैं वो, और उसके कारण से होने वाला मेंटल प्रेशर, ये सारी चीज़ें अल्टीमेटली इस फेमाइन को ले आने के लिए पूरी तरीके से रिस्पॉन्सिबल हैं। अब आखिर में फेमाइन आएगा तो सीधी सी बात है, ना तो ब्रिटिशर को कोई भी चीज़ फ़ायदे में रहेगी और ना ही फार्मर को कोई फ़ायदे में होने वाली है। इस कारण से और साथ ही साथ में जो फेमाइन की कंडीशन और इतने सारे लाखों लाख लोगों के मरने के कारण से ये पूरा मुद्दा पहुंचता है ब्रिटिश पार्लियामेंट के पास में, और वहाँ पर ऑब्वियस सी बात है एक डेमोक्रेसी में ह्यूमैनिटी की सबसे पहले और natural law, natural law of justice, इनके बारे में सबसे पहले जगह दी जाती है। और इस कारण से ब्रिटिश इंडिया के ऊपर में एक प्रेशराइज किया गया ब्रिटिश पार्लियामेंट के द्वारा कि यहाँ पर क्या फेमाइन आ रहा है, क्यों आ रहा है, इसके बारे में ज़रा लोकेट करिए, इसके रीजंस को ढूंढिए और इस पर जो एक प्रॉपर एक्शन हो सकता है उसे भी लीजिए। और इस तरीके से जो फेमाइन के लिए अलग अलग तरीके की कमिटीज़ इंडिया में बनाई गई थी उनके बारे में भी हम लोग देखेंगे क्या चीज़ किया गया था। तो एक बैकग्राउंड आपको आइडिया लग गया होगा। अगर इंडिया में देखें कि कौन कौन से या कितने तरीके या कितने बार फेमाइन आई है तो दे मेजरली नाइन फेमाइंस आई हैं इंडिया में जो ब्रॉड लेवल पे थी। इसके अलावा छोटी छोटी फेमाइंस तो आती रहती थी जो कि अनअकाउंटेड है। नाइन बिग फेमाइंस में यहाँ पर जो डेथ्स हुई हैं वो लाखों में हुई है, लैक्स में हुई है। और लाखों का मतलब minimum twenty to thirty lakhs of the people they have got died. मतलब यहाँ पर अगर देखा जाए तो पॉपुलेशन का वन थर्ड से वन हाफ, मतलब थर्टी थ्री से फिफ्टी परसेंट पॉपुलेशन एरिया की ख़त्म हो जाती थी अगर कोई फेमाइन आ रही है तो। तो इस तरीके से पॉपुलेशन पूरी पूरी तरीके से जो है वो जर्जर हो चुकी थी। इस फेमाइन में सबसे पहली जो फेमाइन आती है वो 1769 की है, जो मेजरली इंपॉर्टेंट है। यहाँ पर बंगाल, बिहार और उड़ीसा इन तीन रीजन में फेमाइन ही थी, जहाँ पर करीब आठ से दस लाख लोग मर गए थे। सिमिलरली 1837-38 में नॉर्थ इंडिया में आया था, 1861 में नॉर्थ इंडिया में, 1866 में ओडिशा में, 1869 में राजपूताना और बुंदेलखंड के रीजन में, 1873 में बंगाल बिहार के एरिया में, 1876 में पूरे इंडिया में और 1896 में नॉर्थ सेंट्रल और साउथ इंडिया और लास्टली 1943 में आया था जो कि बंगाल में आया था। ये जितने भी ईयर्स हैं ये आपको सारा याद करना है, मेमोराइज करना है, रट्टा मारना है, क्योंकि एग्जामिनेशन में ये ईयर्स इंपॉर्टेंट होते हैं। किसी न किसी तरीके से ये आपके एग्जामिनेशन में आंसर निकालने के लिए हेल्पफुल रहेंगी। तो यहाँ पर ये सारी चीज़ें याद करिएगा, ये ज़्यादा आपके लिए हेल्पफुल रहेगा। अब अगर हम लोग देखा जाए कि कौन-कौन से कमिटीज़ बनाए गए थे ब्रिटिश इंडिया के द्वारा, तो देखिए सबसे पहले कमेटी बनाई गई थी, उसका नाम था Campbell Committee या फिर Campbell कमीशन। ये बनाई गई थी 1866 में और यहाँ पर जो इस समय के गवर्नर जनरल थे उनका नाम था सर जॉन लॉरेंस। यहाँ पर इन्होंने क्या रिकमेंडेशन दी और रिकमेंडेशन से पहले आखिर में इनको बनाया क्यों गया था, क्योंकि देखिए जो फेमाइन की कंडीशन थी वो बहुत ही सीवियर हो गई थी और बहुत सारे लोग मर गए थे। ब्रिटिश पार्लियामेंट के कारण से, मतलब ब्रिटिश पार्लियामेंट बहुत ज़्यादा प्रेशराइज कर रखी थी, इस कारण से फेमाइन के लिए क्या कुछ किया जा सकता है and what could be the future course of action for that this committee has been formed. इस कमेटी को तभी बनाया गया था। यहाँ पर इन्होंने कुछ रिकमेंडेशंस भी थी रीज़न फॉर फेमाइन को लेकर के और इरिगेशन को लेकर के रिकमेंडेशन दिया गया था। इसके अलावा Campbell Committee ने यह भी कहा कि हमें आगे आने वाले टाइम में हमेशा Committees बना बना करके चेक करना होगा कि आगे किस तरीके की कंडीशंस हो रही है एंड अगर कोई प्रोबेबल फेमाइन कंडीशन हो रही है तो उसके लिए क्या मेजर्स हम लोग ले सकते हैं। कहने का मतलब ये है कि आगे कमिटीज़ को फॉर्म करना होगा, ऐसा Campbell ने बोला था, तो आगे कमिटीज़ को भी फॉर्म करिएगा, ऐसा बोला गया था इनके द्वारा। इसके बाद आगे नेक्स्ट कमीशन बनाई जाती है जिसका नाम है स्ट्रैची कमीशन। ये बनाई गई थी 1880 में और इस समय लॉर्ड लिटन जो कि बहुत ही खतरनाक आदमी थे, उनके पॉलिसीज़ वगैरह को अगर आप पढ़ेंगे तो आपको दिखेगा कि what kind of exploitation this man has done in India, that is very I mean that is very inhuman. अब यहाँ पर इन्होंने क्या रिकमेंडेशंस दिया, यहाँ पर इन्होंने रिकमेंडेशन दिया था कि स्टेट को, प्रोविंसेस को रिस्पॉन्सिबल बनाया जाए अगर किसी तरीके की फेमाइन कंडीशन आती है तो। Centre will not be responsible, कहने का मतलब यहाँ पर यही है। तो स्टेट को रिस्पॉन्सिबिलिटी दे दी गई थी, अगर कोई भी चीज़ होती है तो उसके वॉच करिए, उसको मॉनिटर करिए, रेगुलेट करिए, उस पर कोर्स ऑफ एक्शन अपना स्टार्ट करिए। नेक्स्ट जो कमीशन बनाई जाती है वो है लिल कमीशन। लिल कमीशन बनाई गई थी 1886 में और इस समय Lord Elgin two governor general थे। यहाँ पर उन्होंने रिकमेंडेशन दिया कि development of the irrigation facilities, सिंचाई के लिए, इरिगेशन के लिए बेटर तरीके से फैसिलिटीज़ हमें डेवलप करनी चाहिए, ऐसा लिल Committee के द्वारा बताया गया था। और लास्ट में 1900 में जब लॉर्ड कर्जन थे गवर्नर जनरल, उस समय मैकडोनल्ड कमीशन बनाई गई थी और इसका, इसका काम था फेमाइन कंडीशन को ऑब्जर्व करना। हालांकि फेमाइन उस समय आई नहीं थी, it was just for you can say कि प्रोटेक्टिव मेजर के तौर पे ये Committee बना दी गई थी। यहाँ पर जो Committee रिकमेंड करती है वो ये कहती है कि हमें एक बोर्ड बना देना चाहिए और इस बोर्ड के माध्यम से चीज़ों को मॉनिटर किया जाएगा, एक परमानेंट सेटलमेंट टाइप की चीज़ें हो जाएंगी कि अगर फेमाइन आएगी तो this board will be responsible. और इस बोर्ड के लिए अल्टीमेटली एक अपॉइंटमेंट ऑफ the commissioner भी कर दिया गया था जो कि हेड ऑफ the state था इस फेमाइन को लेकर के। अगर फेमाइन में कोई भी कंडीशंस होती है, बुरी होती है या इंस्टेंटली कोई एक्शन लेना होगा तो यही साहब हमारे, यही कमिश्नर साहब हमारे एक्शन लेंगे, ऐसा Committee के द्वारा बोला गया। वन बाय वन करके सारे Committee के जरा रिकमेंडेशंस को पढ़ लेते हैं because this is, uh, uh, very important. देखिए, Campbell कमीशन जो आई थी वो 1866 में आई थी। 1865-66 के दौरान में फेमाइन आया था उड़ीसा, बंगाल और बिहार में एंड ऑब्वियसली मद्रास में, और यहाँ पर करीब करीब 20 लाख लोग जो है वो मारे गए थे। उड़ीसा में केवल और केवल अगर देखा जाए तो 10 लाख लगभग लोग मारे गए थे। Since the famine was most severe in Orissa, इस वजह से इसे उड़ीसा फेमाइन के नाम से भी जाना जाता है। The government official through forewarned took no step to meet the calamity, कोई भी एक्शन नहीं लिए थे। गवर्नमेंट ने ultimately adhere to the principle of free trade and law of demand and supply. तो जो भी कंडीशन पहले चल रही थी मार्केट के, वही सारी कंडीशन को आगे भी बढ़ाया गया था। Government did not provide employment to the table booked man, leaving the work of charitable relief to the volunteer agency.
कोई भी एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज़ वगैरह ये सब जो है वो एज सच नहीं देखी गई थी। जो कंडीशन पहले चल रही थी उसी तरीके से ये आगे बढ़ाई जा रही थी। But the famine proved a turning point in the history of Indian famines, for it was followed by the appointment of a committee under the chairmanship of Sir George Campbell. और इस तरीके से ये जो Campbell Committee थी, इस फेमाइन के कारण से Campbell Committee बनाई गई और जो कि पूरी तरीके से एक टर्निंग पॉइंट हो गई थी, जहाँ पर एक तरफ ब्रिटिशर जो एक्सप्लॉइट कर रहे थे वो अचानक से बहुत ही केयरिंग बन गए थे कि अरे अरे यार क्या हो गया, क्या फेमाइन आ गई है, कैसे लोग मर जा रहे हैं, उसके बारे में बेसिकली वॉच करना। It was very surprising for the Indian people also कि यार ये अचानक से हृदय परिवर्तन कैसे हो गया है। और ये हृदय परिवर्तन ब्रिटिश पार्लियामेंट के प्रेशर के कारण से ही था। और यहाँ पर इसी Campbell कमीशन ने यही कहा कि हमें कंटिन्यूअसली वॉच करना होगा कि कोई फेमाइन आ रही है तो उसमें क्या-क्या चीज़ें की जा सकती हैं, और साथ ही साथ में आगे आने वाले टाइम में कमिटीज़ बना बना करके चेक करना होगा। तो आगे आने वाले टाइम में जो कमिटीज़ बनाई गई थी उसमें से पहली कमिटी थी जिसका नाम था स्ट्रैची कमीशन। इसके जो लीडरशिप में थे, मतलब चेयरमैन थे, उसका नाम था सर रिचर्ड स्ट्रैची। 1878 में बनाई गई थी। कमेटी ने क्या रिकमेंड किया? कमेटी ने रिकमेंड किया state interference in the food trade in the event of famine. State को इंटरफेयर करना होगा, स्टेट ही रिस्पॉन्सिबिलिटी लेगा हर एक चीज़ की। खाना अगर प्रोवाइड करना है, चाहे पैसा प्रोवाइड करना है, कुछ भी करना है, अल्टीमेटली प्रोविंसेस को ही देखना होगा। और इस तरीके से अनदर मेजर, अ, फेमाइन आ गई थी 1896-97 के दौरान में। एक और चीज़ स्ट्रैची कमीशन ने यह कहा था कि देखिए अगर कोई फेमाइन आती है तो ऑब्वियसली हमें कुछ नॉन गवर्नमेंटल बॉडीज़ को इन्वॉल्व करना होगा। किस चीज़ के लिए? रिलीफ वर्क के लिए। अगर कोई रिलीफ पहुंचाना चाहता है, कोई खाना पीना कुछ भी पहुंचाना चाहता है, तो फिर एनजीओज़ को हमें इन्वॉल्व करना होगा। एनजीओ जो है अल्टीमेटली ये अच्छा काम करेंगे और एक नॉन बायस्ड काम करेंगी। आगे आने वाले टाइम में लिल कमीशन को बनाया गया था। लिल कमीशन जो होती है 1897 में बनाई गई थी under the chairmanship of Sir James Lill. This commission has recommended development of irrigation facilities. In fact यहाँ पर कुछ इंपॉर्टेंट मेजर्स भी लिए गए थे। यहाँ पर यह कहा गया था कि देखिए इरिगेशन न होने के कारण से जो फसलें हैं, जो क्रॉप्स हैं, वो अल्टीमेटली क्या हो रही है, ख़राब हो जा रही है। इसलिए हमें इरिगेशन पर ध्यान देना होगा। और इरिगेशन पर ध्यान देने के लिए इन्होंने क्या किया, कैनालिंग किया था। कैनालिंग, कैनालिंग में क्या हुआ कि नई नई नहरों वगैरह का निर्माण किया गया, नई नई नहरें बनाई गई और अल्टीमेटली हर एक खेत को कोशिश ये किया गया कि कैनाल के थ्रू जोड़ दिया जाए, इरिगेशन जो है वो प्रोवाइड कर दिया जाए। यहाँ पर इनके जो भी, जो भी काम ये कर रहे थे या फिर कह लीजिए जो भी एक्सप्लॉयटेटिव या anyhow if any of the measures is taken by this government, तो वहाँ पर कैनालाइजेशन को भी एक Objective बना लिया गया था कि कैनालाइजेशन भी यहाँ पर कर दिया जाएगा। आगे अगर बात किया जाए तो मैकडोनल्ड कमीशन आती है। होता क्या है, जब हमारे कर्जन साहब आते हैं तो as a for the safe side you can say कि इन्होंने मैकडोनल्ड कमीशन बना दिया और कहा कि चलो ठीक है फेमाइन को देख लेते हैं कि आखिर में किस तरीके से क्या चल रही है।
इस फेमाइन कंडीशन में 1900 में चेयरमैनशिप में सर एंटोनी मैकडोनल्ड को कंस्टिट्यूट किया गया to re-evaluate and recommend changes in the report of previous commission based on the findings of क्या दिया, the commission recommended official machinery dealing with the famine. एक बोर्ड बना दिया जाएगा और उस बोर्ड के एक चेयरमैन रहेंगे जो कि कमिश्नर साहब कहलाएंगे और वही रिस्पॉन्सिबल रहेंगे। Work around the year so that the scarcity of food grain could be controlled well in time. चीज़ों को जो है सही समय पर देख करके मैनेज किया जा सके। तो ये थी छोटी सी डिस्कशन अबाउट द फेमाइन। अगर आगे बात किया जाए तो हमारे पास Law Commission के भी बारे में है। Law Commission को भी देख लेते हैं कि क्या कुछ Law Commission को लेकर के रिकमेंडेशंस दी गई हैं और किस तरीके से कमीशन फॉर्म की गई है। Law Commission के लिए आप लोगों को पता होगा कि देखिए Law Commission जो है वो एक एग्जीक्यूटिव बॉडी होती है, एग्जीक्यूटिव बॉडी होती है और शुरुआत से ही एग्जीक्यूटिव बॉडी रही है। फिलहाल अगर बात करें तो अभी के टाइम में एग्जीक्यूटिव यानी कि जो गवर्नमेंट होती है वो अपॉइंट करती है। आज की डेट में इंडिपेंडेंट इंडिया में पता होगा आप लोगों को कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया अपॉइंट करती है, यानी कि एग्जीक्यूटिव बॉडी अपॉइंट करती है Law Commission के लिए। उस समय पर भी गवर्नर जनरल ही अपॉइंट करते थे। तो जो गवर्नर जनरल थे ये अपॉइंट करते थे Law Commission को। करते क्यों थे, इनका काम क्या था, Objective क्या था कि कोई भी नया लॉ, नई पॉलिसी या कुछ भी अगर नया देखना है, ऑब्जर्व करना है तो कमीशन को बना दिया जाता था कि आप रिकमेंड करिए क्या क्या मेजर्स हम लोग ले सकते हैं। और इस रिकमेंडेशन में अल्टीमेटली ये सारी चीज़ें कब स्टार्ट हुई थी, 1833 से ये फॉर्मल बेसिस पर स्टार्ट हो गई थी। 1833 के चार्टर एक्ट में ये बोला गया कि फर्स्ट Law Commission ये इंडिया आएगा। फर्स्ट Law Commission जो इंडिया आया था उसके जो चेयरमैन थे या फिर लॉ कमिश्नर थे वो थे हमारे मैकॉले साहब, मैकॉले। और इस तरीके से Law Commission अल्टीमेटली इंडिया में आती गई और फिर नए नए चेंजेस, नए नए लॉज वगैरह बनाते गए। तो law Law Commission in India have a pre independence origin. The first Law Commission was formed in 1834 as a result of charter of 1833, जो कि हम लोगों ने यहाँ पर डिस्कस किया। कौन थे इसमें? मैकॉले साहब थे। The first commission's recommendation resulted in codification of the penal code and criminal procedure code. Three other law commissions were constituted before independence by the British government. कौन कौन सी थी? सेकंड जो बनाया गया था वो थे जॉन रॉमली, 1853 में बनाया गया था। सिमिलरली 1862 में सेम ही जॉन रॉमली साहब थे। और अल्टीमेटली जो फोर्थ नंबर की प्री इंडिपेंडेंस Law Commission बनाई गई थी वो बनाई थी डॉक्टर विटले स्टोक के द्वारा। इन चारों लोगों का नाम आपको याद रखना है। बेसिकली तीन ही लोग हैं, लेकिन ओवरऑल अगर टर्म वाइज देखा जाए तो चार लोग हैं। चारों का नाम आप लोगों को रट्टा मार लेना है, याद कर लीजिएगा, एग्जामिनेशन में मैच द फॉलोइंग के बेसिस पर क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं।
ये चारों के चारों जो प्री इंडिपेंडेंट Law Commission है, they have contributed to the statute book immensely. जितने भी कानून वगैरह बनाए गए हैं वो सारी चीज़ों में इन चारों Law Commission ने काफ़ी अच्छा इंपॉर्टेंट अपना रोल प्ले किया है। After independence first Law Commission जब बनाई गई थी 1955 में, तो उस समय कौन थे आपको बताना है कमेंट बॉक्स में कि फर्स्ट लॉ कमिश्नर इंडिया में कौन थे, इंडिपेंडेंट इंडिया के फर्स्ट लॉ कमिश्नर कौन थे। Again this is important and you should look and you should comment below. This was constituted in 1955 in a continuance of the tradition of bringing law reform in the country through the medium of law commissions. तो इनफैक्ट आगे आने वाले जैसे क्या है अभी आप लोग जानते होंगे कि twenty first, twenty first Law Commission अभी रिसेंट में कॉन्स्टिट्यूट की गई है और इस Law Commission के ही बेसिस पर रिकमेंडेशंस आती हैं और यही रिकमेंडेशंस अल्टीमेटली आगे जाकर के कोई ना कोई लॉ फॉर्म करती हैं। तो इन सारी चीज़ों के बारे में हम लोगों ने देख लिया। Law Commission भी हमारा कंप्लीट होता है। आगे बात किया जाए कुछ छोटी-मोटी और भी कमिटीज़ हैं उनको भी देख लेते हैं because they are also having importance with respect to our examination. Next आती है हमारी करेंसी को लेकर के कमीशन। अब देखिए करेंसी को लेकर के जो भी कमीशन बनेगी वहाँ पर एक ही दो बातें होंगी। क्या इंटरनेशनल वैल्यू क्या चल रही है रुपए की, तो इंटरनेशनल वैल्यूएशन को एक बार देखना और साथ ही साथ में ये देखना कि जो इंडियन रूपी है इसे हम किस तरीके से इंटरनेशनल मार्केट में यूज़ कर सकते थे। तो इन दोनों काम के लिए ही कमिटीज़ वगैरह बनाई गई थी। यहाँ पर तीन इंपॉर्टेंट कमिटीज़ हैं, तीन क्या इनफैक्ट चार इंपॉर्टेंट कमिटीज़ हैं। Committee का नाम पहले देख लेते हैं फिर उसके बारे में देखेंगे। एक पहली Committee है जिसका नाम है मैंसफील्ड कमीशन, इसके अलावा Fowler commission, Babington Smith commission और लास्टली हिल्टन यंग कमीशन। इन चारों लोगों का केवल आपको नाम ही याद रखना है because obviously names are very important in our modern history. अगर इनके काम को देखा जाए, इनका Objective को देखा जाए तो देखिए इंडियन करेंसी Committee या फिर जो फॉलर Committee थी, this was a government committee appointed by British run government of India in 1898। सबसे पहली 1886 में डफरिन के टाइम पर बनाई गई थी और बाद में एल्गिन टाइम पर 1898 में, 1919 और 1926। हालाँकि देखिए ईयर याद रखने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है, ज़रूरत क्या है, केवल आपको नाम याद रखने की। ये सारे नाम बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं और आपसे दो तरीके से क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। एक पूछा जा सकता है एक डायरेक्ट बेसिस पर कि आपके रिकमेंडेशंस ऑफ the Committee क्या थी, दूसरा पूछा जा सकता है मैच the following को लेकर के कि आखिर में कौन सी Committee किससे रिलेटेड है। सिंपली अगर बात किया जाए यहाँ पर क्या काम था इन साहब लोगों का, तो अंटिल 1892 सिल्वर जो होती थी it was the metal on which Indian currency and coinage had largely been based. Silver की जो कॉइन होती थी उस पर ही सारे मेटल, सारे बेसिकली मिंटेज वगैरह की जाती थी, कॉइन वगैरह जो भी रुपए पैसे बनाया जाता था वो इसी पर बनाया जाता था। लेकिन यहाँ पर क्या है, लोग इकट्ठा करके उसको गोलियाँ बनानी शुरू कर दिए। यहाँ पर बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ हुई थी जो रिवॉल्यूशनरी लोग थे उन्होंने क्या किया था, इस सिल्वर को पिघला पिघला करके बुलेट्स बनानी शुरू कर दी थी, और इस कारण से क्या होगा, सिल्वर को हटा दिया जाएगा। तो 1892 में government of India announced its intent to close Indian mints to silver, close कर दिया गया था। और 1893 में it brought policy into force, और ये चीज़ जो है फिर फोर्स में ला दिया गया था। और इस तरीके से इंडिया में जो कॉइनेज थी, मिंटेज थी, वो बदल गई थी। और यहाँ पर जो काम किया गया था वो इस तरीके से ही किया गया था। तो ध्यान रखिएगा कुछ कमेटीज़ के नाम और जो इवेंट्स वगैरह हुए हैं उनके बारे में। अब ज़रा फटाफट चलते हैं हम लोग और एक क्विक रिवीजन कर लेते हैं कि कौन-कौन सी कमेटीज़ किससे रिलेटेड है, क्योंकि हम लोगों ने एजुकेशन को लेकर के भी चीज़ें डिस्कस कर ली हैं और बची हुई चीज़ें भी हम लोग डिस्कस कर लिए हैं। फिलहाल जो आगे डिस्कशन करना है वो कुछ नए नए पॉइंट्स को लेकर के डिस्कस करेंगे, जैसे कि जुडिशरी, प्रेस, इसके अलावा लोकल एडमिनिस्ट्रेशन और पुलिस और सिविल सर्विसेज, ये सब के बारे में हम लोग आगे सक्सेसिवली डिस्कस कर लेंगे। अगर बात किया जाए चार्ल्स वुड डिस्पैच, पता है आपको वुड्स डिस्पैच के नाम से 1854 में आई थी, एजुकेशन को लेकर के थी, जिसे हम लोगों ने लास्ट क्लास में डिस्कस कर लिया था। इसी तरीके से हंटर कमीशन एजुकेशन को लेकर थी, रैले कमीशन ये भी एजुकेशन को लेकर थी, Sadler commission this was also related with the education, Hartog commission ये भी किसके लिए है, एजुकेशन के लिए है, सार्जेंट हो गया ये भी एजुकेशन के लिए ही था। इसका ईयर भी याद रखना आपके लिए इंपॉर्टेंट है, क्योंकि देखिए कई बार क्या होता है सीक्वेंस में लगाने को पूछ दिया जाता है, तो सीक्वेंस वाली चीज़ भी आपसे पूछी जा सकती है, तो बेटर बी प्रिपेयर्ड कि आपका क्रोनोलॉजी भी आपको याद होनी चाहिए। क्रोनोलॉजी याद रखिएगा, ईयर याद रहे दैट इज़ गुड इनफ, बहुत अच्छी बात है, और अगर नहीं तो क्रोनोलॉजी याद रखिएगा कि कौन सी कमेटी कब आई है। इसके अलावा अगर आगे बात किया जाए तो हमारे पास Campbell commission, Strachey commission, Lille commission और मैकडोनल्ड कमीशन, ये किसके लिए हो जाएगा? ऑब्वियसली ये सारे के सारे फेमाइन के लिए हो जाएंगे, जिसे अभी हम लोगों ने ही डिस्कस किया। करेंसी को लेकर के अगर बात किया जाए तो वी हैव फोर कमिटीज. एक कमेटी हो जाएगी मैंसफील्ड, दूसरी हो जाएगी फॉलर, तीसरी हो जाएगी बेबिंगटन स्मिथ कमीशन और चौथी कौन सी हो जाएगी? चौथी हो जाएगी आपकी यंग कमीशन, जिसके बारे में हम लोगों ने डिस्कस किया और ये लिखा है लास्ट में। यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो this is Hilton Young commission जो कि बनाई गई थी करेंसी को लेकर के, जिसके बारे में वी हैव डिस्कस्ड. इसके अलावा एक और चीज़ है जो हम लोगों ने डिस्कस नहीं किया, वो है फ्रेजर कमीशन। नाम याद रखिएगा फ्रेजर, और ये है एग्रीकल्चर को लेकर के। सिर्फ नाम याद रखना और कुछ भी याद नहीं रखना है। हंटर कमीशन के बारे में बात करें तो देखिए हंटर साहब, एक तो कमीशन हम लोगों ने पढ़ा है कि एजुकेशन के लिए के लिए था, दूसरा जो बनाया गया था वो जब 1919 में जलियांवाला हो गया था तो जलियांवाला बाग के बाद ये कमेटी बनाई गई थी टू रिव्यू द एक्ट, जो भी चीज़ें हुई थी उसकी रिव्यू, उसकी मॉनिटरिंग करने के लिए या फिर एक तरीके से रिपोर्ट पब्लिश करने के लिए। तो जो पंजाब में डिस्टर्बेंस था उसको लेकर के या फिर जलियांवाला बोलिए उसको लेकर के हंटर कमीशन बनाई गई थी।
फिर एक और कमेटी है जिसका नाम है मुडिमान कमेटी, मुडिमान शक्तिमान, ठीक है। यहाँ पर क्या है कि जो बेसिकली 1919 के एक्ट में, मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड के एक्ट में जो डायआर्की आई थी उसको वॉच करना था, उसको देखना था, उसको रिव्यू करना था कि जो डायआर्की है वो सही है, गलत है, क्या काम कर रही है, कैसे कर रही है और आगे क्या करना चाहिए। Based on this recommendation and some other recommendations, कौन कौन सी, जैसे कि बटलर कमीशन के रिकमेंडेशन, साइमन कमीशन के रिकमेंडेशन और थ्री राउंड टेबल कमिटीज़ की रिकमेंडेशन के बेसिस पर ultimately government of India act 1919 आया था और इस गवर्नमेंट ऑफ इंडिया नाइनटीन, 1935 आया था और इसमें फिर अल्टीमेटली डायआर्की जो सेंटर में थी उसे, सॉरी जो प्रोविंसेस में थी उसको अबॉलिश कर दी गई थी और फिर आगे सेंटर में इसे कंटिन्यू कर दिया गया था। इसके आगे बात करें तो बटलर कमीशन अभी हम लोगों ने बात किया इंडियन स्टेट्स को लेके, प्रोविंसेस को लेकर के ही था, 1927 में बनाया गया था। विटले कमीशन, इसका नाम याद रखिएगा, this is again very important. यहाँ पर ये बनाया गया था लेबर फोर्स के लिए। बाकी साइमन कमीशन तो खैर सबको पता है, this is quite very very famous to investigate the progress of governance scheme and suggest new steps for reform, और इसी का बहुत ज़्यादा विरोध किया गया था, क्रिटिसाइज किया गया था। साइमन कमीशन क्यों आया था और 1919 के 10 साल बाद ही क्यों आया था, मतलब 1927 में क्यों आया था, ये सारी चीज़ें हम लोगों को डिस्कस करनी है इन आवर डिस्कशन। तो ये सारी चीज़ें आगे हम लोग डिस्कस भी करेंगे। इसके अलावा सप्रू कमीशन के बारे में आप लोगों ने इसके बारे में भी पढ़ रखा होगा कि प्रेस के लिए भी ये बनाई गई थी और प्रेस के अलावा ये अनएम्प्लॉयमेंट के लिए भी बनाई गई थी। तो ये ध्यान रखिएगा सप्रू कमीशन कब बनाई गई है और क्यों बनाई गई है। एक तो प्रेस के लिए है और दूसरा अनएम्प्लॉयमेंट के लिए भी है। इसके अलावा चैटफील्ड कमीशन ये आर्मी के लिए थी और फ्लॉड कमीशन ये टेनेंसी इन बंगाल के लेकर के बनाई गई थी 1940 में। इसी टेनेंसी इन बंगाल को लेकर के अल्टीमेटली यहाँ पर क्या हुआ था कि ट्राइबल रिवोल्ट भी हुआ था, इसको भी आप लोगों को ध्यान रखना है। तो ये थी बेसिकली पूरी कमिटीज़ के बारे में डिटेल्ड, और यहाँ पर चीज़ें आपको रट्टा ही मारनी है मैक्सिमम चीज़ें, क्योंकि यहाँ पर जो नाम नाम दिए गए हैं वो सारी चीज़ें फैक्चुअल डिटेल्स हैं and obviously they are important for examination prelims point of view. और साथ ही जब भी Mains में आएगा तो you can use these facts as part of the judgement और you can say justification of your argument. चीज़ों को लिखना भी ज़रूरी होता है, मॉडर्न हिस्ट्री में यही सब फैक्ट्स इंपॉर्टेंट होते हैं। इसके अलावा देखिए यूट्यूब पर ज्वाइन बटन पर क्लिक करके आप मेंबरशिप ले सकते हैं और मेंबरशिप के थ्रू आप ये सारे मटेरियल्स और वीडियो एक्सेस भी कर सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अगर कोई डाउट होगा तो आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स को चेक कर सकते हैं, वहाँ पर टेलीग्राम चैनल और ईमेल आईडी है and from there you can ask your doubts. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then good bye and thank you so much.